नमस्ते स्टूडेंट्स, बहुत दिन हो गए, अब हमें अच्छे से पढ़ाई शुरू करनी होगी। चलिए आज हिंदी में हम कुछ आगे करते हैं। आप लोग यूकेजी में थे, तब आप लोगों ने वर्णमाला सीखी होगी। आइए हम फिर से वर्णमाला एक बार और याद कर लेते हैं। वर्णमाला में स्वर और व्यंजन दोनों सीखे थे आपने। देखिए आज स्वर क्या होता है और व्यंजन क्या होता है, ये मैं आपको अच्छी तरह याद दिला दूं। सबसे पहले स्वर। स्वर में तेरह अक्षर होते हैं और स्वर किसे कहते हैं ये मैं आपको बताती हूँ। देखिए, जिन वर्णों का उच्चारण बिना किसी अन्य ध्वनि की सहायता से होता है और जिनके उच्चारण के समय मुख में वायु के रास्ते में किसी भी प्रकार की रुकावट पैदा नहीं होती, उन्हें स्वर कहते हैं। जैसे कि अ से अमरूद, जैसे हम अमरूद बोलते हैं तो हमको इनके उच्चारण में किसी और अक्षर की सहायता नहीं चाहिए। जैसे कि अनार, जैसे कि अजगर। आइए अब आपको यहाँ पे स्वर के चित्र दिए गए हैं। सबसे पहला है अ, अ से अनार। आ, आ से आम। ई, ई से इमली। बड़ी ई, बड़ी ई से ईख, बड़ी बड़ी ई से ईश्वर भी होता है। छोटा ऊ से उल्लू, बड़ा ऊ से ऊन। रू से ऋषि। ए से एड़ी, ए से ऐनक। ओ से ओखली, औ से औरत। अम से अंगूर, अह खाली। आइए अब व्यंजन के बारे में जानते हैं। व्यंजन किसे कहते हैं? जिन वर्णों का उच्चारण स्वरों की सहायता से किया जाता है तथा जिनके उच्चारण में जीभ या होठ मुख में विभिन्न स्थानों पर वायु के रास्ते में रुकावट उत्पन्न करते हैं, उन्हें व्यंजन कहते हैं। देखिए, हमने यहाँ पे चित्र दिखाए हुए हैं और सारी वर्णमाला लिखी हुई है। चलिए एक एक अक्षर हम लोग फिर से याद करते हैं चित्र के साथ। सबसे पहले क से कबूतर, ख से खरगोश, ग से गमला, घ से घर, अंग खाली, च से चम्मच, छ से छाता, ज से जहाज़, ज से झंडा, इया खाली, ट से टमाटर, ठ से ठठेरा, ड से डमरू, ढ से ढक्कन, अण खाली, त से तरबूज, थ से थर्मस, द से दरवाज़ा, ध से धनुष, न से नल, प से पतंग, फ से फल, ब से बकरी, भ से भालू, म से मछली, य से यज्ञ, र से रथ, ल से लट्टू, व से वर्षा, श से शलगम, श से षटकोण, स से समोसा, ह से हल, क्ष से क्षत्रिय, त्र से त्रिशूल, ज्ञ से ज्ञानी, श्र से श्रमिक। ये सारे व्यंजन है। आप लोगों को अब पता चल गया है स्वर और व्यंजन के बारे में। ये मैंने आपको फिर से अच्छे से याद करवा दिया। अब आप सबको क्या करना है, ये जितने भी स्वर और व्यंजन है वो आपकी एक हिंदी की कॉपी में सुंदर अक्षर से तीन बार लिखना है। कितनी बार बच्चों? तीन बार लिखोगे आप। और जितनी भी बार आपको ऐसा लगे कि हाँ मेरे हैंडराइटिंग अभी भी अच्छे नहीं हो रहे, तो आप बार बार प्रैक्टिस के लिए लिख सकते हैं। Bye bye.